उत्तर प्रदेश विधान समा में सों बार को बजट पर चर्चा के दौरान प्रतिपक्ष नेता अखिलेश यादों ने योगी सरकार पर जब कर निसाना साधा उन्होंने खेती किसानी सिच्छा और सास्ति जैसे मुद्दों पर सरकार को घेरने की कोशिश की इतना ही नहीं अखिलेश यादों ने इस दौरान एक स्कूल का किस्सा भी सुनाया जब उन्हें एक बच्चे ने राहुल गांधी बता डाला सपाध्यच ने जब या वाक्या बताया तो सदन में खुप ठाके लगे खुश सियम योगी भी हसने लगे आपको बता दे कि अखलेश यादों ने सिच्छा के इस इस तर के लिए अपनी गलती भी मानी और कहा मैं प्राइमरी स्कूलों में हमेशा से जानता हूँ मैं एक बार नहीं गया जब मैं मुख्यमंत्री था तब भी गया मैं अपनी कमी जानता हूँ जब मैं स्कूल में गया तो मैंने एक छोटे बच्चे से पूछा कि मुझे पहचाना उसने का हाँ मैंने आपको पहचान लिया मैंने उससे पूछा कि मैं कौन हूँ तो उसने का आप राहुल गांधी हो या सुनते सदन में ठांके गुंज उठे खुछ सीयम योगी भी खिलपला कर हसते दिखे इतना ही नहीं अपनी बात पर हस जाने को लेकर सपा अध्यच ने कहा कि इन्हें दुख इस बात का नहीं कि यूपी नीचे से चौथे स्थान पर है इन्हें खुसी इस बात का है कि मैंने कॉंग्रेस पार्टी के नेता का नाम ले लिया दुख इस बात का नहीं है कि इन्हें स्वास्त के आकड़ों में हम कहां खड़े हैं आज स्कूलों में बच्चों की भारी कमी है जो आप कहते थे कि दो करोड बच्चों को पढ़ाएंगे आप उनको पढ़ा रहे हो जो सबसे गरीब है जब संपन है वह पढ़ने कहां चले गए आप कहां से मुकाबला करोगे ब्यूरी रुपोर्ट आई प्यान